आँशा देखे वैसे तो एंटे टैरेसं फ्रंट इंडिया हमेशा अतंक वाद की खिलाफ खालिस्तान के खिलाफ पकिस्तानी टैरिस्टों के खिलाफ शाउग बर खालचा जैसे नाल सिंग भिंट्रावाडा की मोहिम रही हो जगतार सिंग हावारा एंड पार्टी रही हो जिन्हों ने बडायल जेल जैसे ब्रेक केस किये जो तिहार्स पे जो फिर चंडी गड़ आने की साजिस रच रहे ते जिनको मेरे एंटी टैस इंडिया ने विरेश शांडीला ने ख खालिक्तान मुवमेंट के पर भी बात करता हूं तो मीडिया मेरे से बोलता है कि आप डिरा समर्थक हैं मैं डिरा समर्थक नहीं हूं मैं सरसा डिरा सदा सोता का कभी नामदान भी नहीं लिया मैं इंसानित बस यही अपराद में हर बार करता हूं आदमी हूं आदमी से प्य किसमें भारतिया सेना के लिए लाखों युनिट खूनी कठा किया 30-35 साल पहले से मैं देख रहा हूं दिरा सत्ता सोधा प्रमुख को उस टाम तो ना उनके पर हैं लोगों की ब्राइओं को चाड़ आटवारा लोगों की शराब रावना लोगों को मास से दूर रखना प्रायी इस्ट्री को बेंट बताने की सिक्षा देना और मैं समझता हूं कि जितने समय से मैं संद्गुर्मीत रामरहिम को देख रहा हूं अगर लास्ट बाई-चोवी साल से भी मैं बात कहूं कि मैं उनकी हिस्ट्रिक और कि इत्यास को पत्चीस साल से देख रहा हूं पढ़ रहा हूं कभी मौका लगता है टीवी पे उनका ससंक भी सुन को इस तरह की बात कही है कि जिससे समाज में भाईचारा खंडित हो हिंदू सिख भाईचारा खंडित हो हिंदू मुस्लम भाईचारा खंडित हो हिंदू इसाई भाईचारा खंडित हो लेकिन लगातार डेरा सच्चा सोता के उपर इस तरह की साजी से रची जा रही है यह बड़ी तकलीफ का विशह है, मैं देश के परधानमंत्री से, देश के होममनिस्टर से, आमिशाजी आपसे मांग करता हूं, कि मेरी समझ में बाबा, जो संत गुरमीत राम रहीन है, वो आज अगर जेल में बैटा है, तो आज जेल में साजिसों के कारण बैठा है, साजिसों क मिलने के बाद अपने तेरा बड़ूडलज़े में जाते हैं, क्या वो परण मिलने के बाद सरसाथ एक यह बंदिश्य लगा दी, चाला कि बर्नामा मरिमार व के बाद जाते हैं जो ूपषे साजा कम होना, मिलना, छुट्पेयों मिलना, हरierto के यह मैं जुल हिं इस जो दो के साथ अपने किस तरह का सरकार ने भीएव करना है कोट का जब तक कोट किसी को सजा नहीं करती दोश्ची देगे तब तक वो कोट उसकी केर टेकर है तब तक उसके बाद उसकी केर टेकर गवर्मेंट ऑफ स्टेट गवर्मेंट है चाहे वो सेंटर की है चाहे वो जिस प्रदीट कलेर नाम का आज में परिवार डेरा सच्चा सोधा यह वहां सरसाथ डेरा में रहता है और 122015 में जिस तरह की बेहतभी की बात हुई दोजार पंदरा में चारपाच एफईयर दर्ज हुई उन फईयर इंदर डेरा सच्चा सोधा प्रमुक्त आदमियों की उनकी साजिस बताईगे आग गि आज तक जिस तरह एक आम आदमी पार्टी के ब्धायक है जो पहले आईजी रैंक के अधिकारी थे उन्होंने भी लगा तार मांग कर रहा है कि मेरी रिपोर्टें खोलो लेकिन जो फ्रीद कोट वाड़ी बात है इसको लेके सीवेई भी जांच कर चुकी है इसको लेके सीवेई सेंटिफिकली इनिस्टिकेशन भी कर चुकी है कॉल डेटेल्स भी चेक क भालू हो या डेरे की उनकी बेटी बढ़ी हो या हनिपरीथ हो मैंने नहीं कहीं पड़ा और मुझे याद है कि एक क्लोजर रिपोर्ट जो है सीवेई ने महौली कोट में दी थी कि बाबा जी या उनके लोग इन्वालूब नहीं है बेहत नहीं है और मैं एक पर फिर रपी इन्याओं को बैटी बढागे वीधा करते हैं तबी वो भाईचारे का पार्ट बढातें तब्यों सेना के लिए खून देते हैं कहीं भुचार आजे वहां जाके गाओं के गाओं बसा देते हैं को गंदगी में नारों में नारियों में बढ़के दखाई तो अब मुझे जो जानकारी मिली है डेरे से जुड़ा एक वेक्ति जो किसी टाइम में पॉलिटिकल विंग का नेशनल प्रिजिट था सरसागत थे तो परदीप कलेर बाबा जी ने मुझे पता चला कि कुछ समय पहले जो पॉलिटिकल विंग था वो इसको डिस्ट्रॉइ कर दिया भंक कर दिया कि अब कोई यहां पॉलिटिकल एक्टिविटी नहीं होगी तो वह प्रदीप कलेर ने एक स्टेट्मेंट दिया 164 का ब्यान दिया और उस 164 के ब्यान में अपनी जान को भी खत्रा बताया और अनिपरित के पर एलिगेशन लगाया कि उसके शाले पर बेद भी हुई 15, 16, 18, 18, 19, 21, 23, 24, क्या परदीप कलेर जी 10 साल का डिले एक्स्प्लिन करेंगे क्या परदीप कलेर जी 10 साल तक चुप क्यों रहे वो गुरूओं का ये सम्मान करते हैं मैं तो ये मांग करूँगा कि ये परदीप कलेर ने बहुत बड़ी साजी स्रची है हिंदू सिक पाई चुप्टी लेके आया हैं पीसफुली आते हैं पीसफुली चला जाते हैं आते हैं सांती का संदेज देते हैं भाईचारे का संदेज देते हैं तो परदीप कलेर जी को किसने मैनुप्लेट किया किसने ये कांस्प्रेसी की परदीप कलेर को किसने परपेर किया डेरे के खला सब ने हो दोस्तान है तो दूभडा को पुझा जाता है गोबर मुचा-जाता है इस पथर सब बहुत ही है जिस देश में गंगा बैती है यहां तो ख्वाजा जी की पूजा होती है पाने की पूजा होती है सुगत सूरज निकरता इसको हम आरक दखाते हैं यह हमारे भारत की संस्कृत है दोस्तों तो यह जो परदीप क्लेर में एलिगेशन लगाया एक सो चौट का वैसे तो वैसे नहीं है इस सोचोट के बयान आप किसि को गृफ़तार करर लोगों इस सोचोट के बयान गंग की रेलिविंसी की झाहिए को नहीं उसका बेस क्या है 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 10 साल के बाद फिर पंजात को और हर्याना को आग में दैलाने के लिए आगे है कोई मिश्टर प्रदीप कारण क्या है भाई प्रदीप जी बताओ कोट प्रदीप जी से पुछे आज कोट 10 साल में तो डेरा सच्छा सदा परमुक्स से खत्रा नहीं हुआ आज महानेने के बाद क्या खत्रा हो गया तो यह साजिस एक भगवंतमान जी को मैं मिलूँगा भी पगवंतमान बड़ा स्याना चीमेंस्टर है डीजी भी गौरव यादर बड़ा स्याना डीजी भी है डेरा मुखी को लेके चाए CBA ही हो बड़ी सेंस् लोग कहने वाड़े तो CBA को तोता भी बोलते हैं सरकार का लेकिन अब हमारे डफे सिंग राठी जी की डेथ होगी मडर हो गया तो अबे सिंग ने कहा कि मैं CBA से जाज करवाना चाहता हूं तो CBA को जाज दे दी ग्रहमत्री फॉर्मर ग्रहमत्री इनिली विजी ने तो यह एक सो चोशट का व्यान जो दिया गया पगवंत्मान जी मैं आपको बताना चाहता हूं यह पंजाब में अतंक वाद लाने की बड़ी भारी साजिस है बड़ी भारी साजिस है जब कलोजर रपोर्ट दे जा चुकी है संत गुर्मीत राम रहीम को बदराम करने की एक बड़ जिम्मेवारी से मैं विरेश चंडिल्या बड़ी जिम्मेवारी से मैं पूरे देश में पूरे पंजाम में सर्सा में भी इसकी ब्रैस कॉंस करूँगा यूपी में भी करूँगा लखनाओ में भी करूँगा बागपत में भी करूँगा चंडिगड में भी करूँगा फृ वीडियोग्राफी करके नारको टेस्ट हो, ये बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है, बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है, हनिपौरीथ को, अब अब हनिपूरीथ को टार्गेट कर लिया, कितने साल से 17 से बाबाजी जेल में 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24 अब 8 साल के बाद हन्य परीतियाद आगी ये कहीं न की प्रेशन टेक्टिस डेरेकों पर बनाई जा रही है सरसा बाबा को बद्धनाम करने की साजिद चर रही है कि उनको द्वारा पेरोल ना मिले और ये मामला उठाक होन रहा है शिरोमनी गुर्दवारा परबंदक कमेटी मैं शिरोमनी गुर्दवारा परबंदक कमेटी के जो मुझुदा परदान है उनसे मांग करता हूँ कि आप गुर्दवारों के रखने खाफ के लिए बने है आपने संत गुर्मीत राम रहीम की पैरोल को क्यों चैलेंज किया, बाबा जी ने आपका क्या नुक्सान किया, मुझे एक वीडियो, एक प्रवच्छन, एक ब्यान कहीं संत गुर्मीत राम रहीम का लाग के दिखाओ, जिसमें संत गुर्मीत राम रहीम ने किसी धर्म गुरू के बारे में, किसी गुरू के बारे में, किसी गुर्ण साप के बारे में, किसी कुरान के बारे में, किसी गीता बाइबल के बारे में, रामाइन के बारे में, कोई अपशब्द कहें हूँ, देखे, संत जी जेल में है, साजिस ना रच कोई भी व्यक्ति साजिस ना रच सके मैं पक्वांतमान की क्यों उज्जत करता हूं पक्वांतमान को जब जरूरत पड़ी उन्होंने हमिश्चा के साथ मिलकर पंजाब में एक खून की बूंदनी डूलने दी और उस अमरीत पाल सिंग को डबरुकर जेल पज सारी हैं तो मैं शिरोमने गुर्दवारा परबंद कमेड़ी से मांग करूँगा कि आपको कोई राइट नहीं है बाबे ने पैरोल पे आगे किसी सिख चत्थे बंदी के खलाव किसी किसान अंदोलन के खलाव किसी गुरु गुरु गुरंच साब के खलाव पहली इसलिए उनका पब्लीक कलीं मैं भी मैं भी मैं भी एडव को गटन ओ आगोगं जो ड़ंको टेस्ट होगा वीडियोग्राफी में जिस से अमन और शान्ति घ्रावो और परदीब कलेर को किस ने अप्रोच किया किस के थुरू अप्रोच किया किस पुलिस ने स्टेटमेंट कराई 164 का बियान कराने की जूरत एकदम इतने साल के बाद क्यों जूरूरत पड़ी क्लोजर रपोट के बाद भी इसकी 164 के बैनों की जूरूरत पड़ी यह सारे कंटेंट्स डीपली स्टेडी करने की जूरूरत है क्योंकि लोग सभाचुनावों से पहले संत गुरमीत राम रहिम के खलाब बोलना उनकी मुँ बोली बेटी हनी परीट के खलाब साजिस रजना डेरे के ही एक वेक्ति जो नेशनल विंग का प्रेइडन्ट था उसकी 164 की स्टेटमेंट करवागे डेरे को ही बतराम करना एक बहुत बड़ी गैरी साजिस को दरशाता है क्योंकि मैं रास्ट ही तैशी हूँ मैं रास्ट भक्त हूँ मैं पंजाब से प्यार करता हूँ मैं देश की अवाम से प्यार करता हूँ मैं आतंक वाद के खलाब डटकर लड़ता हूँ मैं खालिस्तानियों के खलाब डटकर लगता हूँ मैं शायद हिंदुस्तान में पहला ऐसा वेखती हूँ जब 2004 में ब्यन सिंग के हत्यारों ने बड़ायल जेल ब्रेक किया जगतार सिंग हवारार परमजी सिंग भ्योरा ने जो बबर खालसा का पुरमुक का है जगतार सिंग उसके खलाब मैं हाई कोट गया 2004 में आज से 19 साल प यह वही संद्गुर्मी तराम रहे मैं जब इनके उपर टायर लगाके RDX लगाई गई तब मैं उन्हां तंकवादियों खिलाब बोला हूँ मैं हमेशा हा का नारा लगाया जो व्यक्ति इंजण है जो व्यक्ति जख्मी है वो किसी जाती का हो वो किसी धर्म का हो अभी मलेर कोट्रेवारी रानी मरी मैं हा का नारा लगा किया मैंने कंदा दिया मैं किसी धर्म है जाती मैं मिश्वास नहीं करता मैं ब्राह्मन कौम्स में पैदा हुआ मैं हिंदू हूँ लेकिन मेरे लिए सिख भी उतना ही प्यारा है मेरे लिए हिसाई भी उतना ही प्यारा है मेरे ल जूर्ट पड़ी तो मैं एंटी टेर्स प्रेंट इंडिया की तरफ से हाका नहरा लगाते हुए और संत कुर्मीत राम रहीम को रहनी परीद को लीगली प्रोटेक्ट करने के लिए मैं पपरिंग इंटरस लिटिगेशन डाल लूँगा अगर जूर्ट पड़ी पी एल नाम ब पर किसान बैठे हैं मैंने लगादार में किसानों से मांग कर रहा हूं कि यह ना करो देश की सांती खराब ना करो लोगों को अपने खिलाफ ना करो मैंने हमेज़ा सच की बात कई हम वो कलम नहीं जो जुख जाती हो दरबारों में हम शब्दों की दीव शिखाएं अंदिय कि तना की जा रही हैं मैं उन साजिसों को हो सकता है क्योंकि सचाई परशान हो सकते हैं पराजित नहीं सचाई को डिस्क बाहर निकालने के लिए समय लगता है क्योंकि जूट ताकतवर होता है उसको सच को साविट करने के लिए टाइम लगता है देखिए भगवान राम के कितनी बड़ी साजी सुई 14 साल जहां बनवास होना था रास तिलक होना था सेकेटों में बनवास करवा दिया गया और 14 वर्ष किस तरह जो है उन्होंने बाता सीता की लड़ाई लड़ी तो इतिहास उठा कर देखो मैं जो तिलक लगाकर बैठा हूँ गुरू तेक बहादुर की देन है जो हिंदू आए जिंदा है सनातन जिंदा है वो दस्वे गुरू की बक्षीस है दस्वे गुरू ने अपड़ा सब कुछ वार दिया तो मैं सिख भाईयों से भी पंजाब के सिखों से भी अपील करूँगा कि वो इस तरह की राजनीतिक बातों में आगर अबना होने दें ये वोई संत कुरमीत राम रहीम है जिनका वर्ल्적 रिकॉ extremes में जितने काम उनोंने जनित में उस व्यक्ति ने किये चायाक दान है शरीर दान है और्गन्स है किटनी है क्या क्या चीजे में घड़वाऊं इस तरह के वेक्तियों को इस देश में साजिसों का शिकार होना बढ़ रहा है इस तरह के वेक्तियों को जो है इस देश में पैरोल उनकी चैलेंज की जाती है जबकि एक भी पैरोल एक भ लिए कानून सब कुछ है सविधान सब कुछ है भाईचारा सब कुछ है इनसानियत सब कुछ है